हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Unique Love Tips चैनल पर। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ऑल पे कर दो। और अगर आपको मेरे साथ पर्सनली कॉल पे बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, वहाँ पे आपको सारे कॉलिंग से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगे। और ये एक पेड कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेस भी मैं वहाँ पे बता दूँगी। और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है।
kya kare अगर कोई हमें गलत समझ ले तो? जी हाँ दोस्तों, आज का जो टॉपिक है हमारा इसी के ऊपर आधारित है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। बहुत दुख होता है जब कोई हमें गलत समझ लेता है या गलत समझ लेती है। वो कोई भी हो सकता है, वो आपके फ्रेंड हो सकता है, वो आपके रिलेटिव हो सकता है या फिर आपके पार्टनर भी हो सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में करना क्या चाहिए और ऐसा होता क्यों है, सभी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे, समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए, जब हमें कोई गलत समझता है ना तो उसको थोड़ा स्पेस दिया करो। लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसके पीछे पड़ जाते हैं, उसको समझाने की कोशिश करते हैं, उसको मनाते हैं, सौ मैसेजेस करते हैं, पाँच सौ कॉल करते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, क्योंकि हमको ये लगता है कि वो इंसान कहीं हमको छोड़ के ना चला जाए। हमारे अंदर फियर ऑफ लॉस्ट होती है, राइट? और इसी वजह से क्या करते हैं, हम उसके ऊपर चढ़ने लगते हैं यार, और वो हमें और ज़्यादा इग्नोर करने लगता है। तो ऐसे में मैं इसीलिए कहती हूँ कि थोड़ा स्पेस दिया करो। हाँ, अब आप बोलोगे कि क्या हम अपना पॉइंट नहीं रखें? जी हाँ दोस्तों, पॉइंट ज़रूर रखो। एक बार दो बार आप उसको समझाओ, उसके बाद अगर वो मानने के लिए तैयार नहीं है तो उसको स्पेस दो। ये हो गया फर्स्ट सिचुएशन। अब आते हैं सेकेंड सिचुएशन पे। सेकेंड सिचुएशन क्या होता है, अगर किसी को आपके साथ रहना नहीं है, अगर उसको बहाना चाहिए आपसे दूर होने का, तो वो इंसान आपके अंदर कमियां ढूंढने लगती है, ठीक है। और जब उसको वो चीज़ मिल जाती है तो वो आपको गलत ठहराने पे आ जाती है, ठीक है। गलत ठहराते हैं आपको कि आपकी ही गलती है, चाहे आप गलत नहीं हो, चाहे आप कुछ भी नहीं किए हो, लेकिन उसको मौका चाहिए आपको गलत साबित करने का, और वो मौका अगर उसको मिल जाता है तो वो आपको गलत साबित करते हैं और आपका साथ छोड़ के चले जाते हैं। ये है सेकेंड सिचुएशन। और एक बात मैं अभी आपको क्लियर कर देती हूँ, जिसको आपके साथ निभाना है ना, वो आप हज़ार रीज़न भी उसको दोगे ना गलत होके, तो भी वो आपका साथ नहीं छोड़ेगा। और जो आपको छोड़ना चाहता है ना, उसके लिए एक रीज़न ही काफ़ी होता है, काफ़ी होता है आपका साथ छोड़ने के लिए। इसीलिए ये जो कहावत है ना, सच्चे प्यार में कभी ब्रेकअप नहीं होती, ये सच है।
जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल से आपको समझाती हूँ। जैसे बचपन में हम बहुत शैतानियाँ करते हैं ना, तो हमारे पेरेंट्स हमको कभी-कभी मार भी पड़ती है घर में, लेकिन उसके बाद प्यार से भी तो समझाया जाता है ना हमें कि बेटा आप यहाँ पे गलत हो, तो वो तो हमें कभी छोड़ के नहीं जाते, क्योंकि उनको हमारी नीड है, वो हमें प्यार करते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होता है। अब कुछ लोग कहोगे कि माँ बाप का जो प्यार है वो सबसे अलग है। जी हाँ, ये भी मैं मानती हूँ, माँ बाप का जो प्यार है उसके साथ किसी का कंपेयर नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पे बोल रही हूँ कि नीड की बात, एक दूसरे की प्रति जो फीलिंग्स है उसकी बात मैं कर रही हूँ। अगर उस इंसान का फीलिंग्स है आपके प्रति और वो ट्रू है तो वो कभी आपको नहीं छोड़ के जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर वो आपको छोड़ना चाहता है, आपको वो एक झंझट की तरह महसूस करता है, तो वो ज़रूर आपको छोड़ देगा एक ना एक दिन, और उसी के लिए वो मौका ढूंढता रहता है। और अगर कुछ भी नहीं मौका मिलता है ना, तो वो नया नया रीज़न बनाएगा या बनाएगी। मैंने बहुत ऐसे लोगों को देखा है यार। तो ऐसे होता है। तो ऐसे सिचुएशन में एक मैच्योर इंसान की तरह बिहेव करना चाहिए आपको। आपको एक बार दो बार आपको अपना जो पॉइंट है उसको रखना है, उसके बाद अगर आपको लगता है कि सॉरी बोलना है तो सॉरी बोलिए, लेकिन उसके बाद आपको उसको खुला छोड़ देना है। उसके पीछे ना आपको भागना है, ना आपको उसको रिक्वेस्ट करना है, ना आपको गिड़गिड़ाना है, ना आपको रोना है। क्योंकि ये जो आप करते हो ना हरकतें, ये जो आप रोते हो गिड़गिड़ाते हो ना, इससे आपका जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो डाउन होता है। और ये जो सेल्फ रिस्पेक्ट है ना आपके अंदर, वो आपको अपने माँ बाप से, अपने माता पिता से मिला हुआ होता है। तो अपना सेल्फ रिस्पेक्ट का बैंड बजाना मतलब होता है अपने माँ बाप की इज्जत को किसी के पैर में गिरवी रख देना। तो ये बात समझो। बहुत सारे लोग ना मुझे कमेंट्स करते हो, बहुत सारे इंस्टा पे मैसेजेस करते हो कि सेल्फ रिस्पेक्ट दिखाना मतलब घमंड होता है। नहीं, सेल्फ रिस्पेक्ट अलग चीज़ है और घमंड अलग चीज़ है। सेल्फ रिस्पेक्ट ज़रूर अपने आप को रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि वो जो रिस्पेक्ट है ना वो हमारे माता पिता से हमें मिलती है, तो उस चीज़ की आपको ज़रूर कदर करना चाहिए। ऐसे लोगों के पीछे अपना टाइम वेस्ट करके, अपना एनर्जी वेस्ट करके इस चीज़ का आप अपमान नहीं कर सकते, ठीक है। तो ऐसे लोगों को सबक सिखाना अगर है, ऐसे लोगों को अगर आपको समझाना है, तो मैं एक ही सजेशन दूंगी कि ऐसे लोग कभी समझते नहीं हैं, और जो समझदार होंगे वो कभी आपको छोड़ के नहीं जाएंगे, ठीक है।
I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो, और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.